दोस्तों, MS Dhoni एक ऐसा नाम है जिसको सुनते ही किसी भी इंसान के मन में आत्मविश्वास जाग सकता है। अंतर्राष्ट्रीय Cricket से संन्यास लेने के बाद भी धोनी का क्रेज कम नहीं हुआ है। आज 7 जुलाई को अपना 43वां जन्मदिन मना रहे Mahendra Singh Dhoni को उनके लाखों फैंस जन्मदिन पर बधाई दे रहे हैं। बॉलीवुड के सुपरस्टार Salman Khan ने उनके जन्मदिन पर धोनी को बधाई दी है। उनके जन्मदिन के विशेष अवसर पर Mahi और Sakshi का एक प्यारा वीडियो भी वायरल हो रहा है। Salman Khan भी धोनी के जन्मदिन में शामिल हुए। उन्होंने धोनी के लिए एक खास पोस्ट भी किया है। Salman Khan ने एक्स पर धोनी के साथ फोटो पोस्ट करते हुए लिखा, हैप्पी बर्थडे कप्तान साहब। बर्थडे सेलिब्रेशन का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें धोनी Salman Khan को केक खिलाते नजर आ रहे हैं। वहीं बर्थडे सेलिब्रेशन के दौरान Sakshi अपने पति MS Dhoni के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेती नजर आईं। यह वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दोस्तों, Mahendra Singh Dhoni का बचपन, जवानी और पूरा Cricket करियर किसी प्रेरणादायक कहानी से कम नहीं रहा है। जीवन के हर पड़ाव पर अपना एक अलग स्थान बनाने के उनके संघर्ष को स्कूलों और Cricket की फील्ड में एक सीख के तौर बताया और समझाया जा सकता है। और अगर खुद Mahendra Singh Dhoni की बात करें तो उनके मुंह से निकले शब्द उनके चाहने वालों और उनके फैंस के लिए किसी संजीवनी से कम नहीं होते हैं। तो आइए जानते हैं Mahendra Singh Dhoni के कुछ ऐसे इंस्पिरेशनल बयान जो आपको जीवन के हर मौके पर आगे बढ़ने के लिए एक महत्वपूर्ण सीख दे सकते हैं। एक बार MS Dhoni ने कहा था कि यह जानना महत्वपूर्ण है कि क्या गलत हुआ, न केवल जब आप एक श्रृंखला या एक मैच हार रहे हों, बल्कि तब भी जब आप एक श्रृंखला जीत रहे हों। यह हमेशा महत्वपूर्ण है कि आप यह न सोचें कि आप किसका नेतृत्व कर रहे हैं। अधिक महत्वपूर्ण यह है कि क्या करने की आवश्यकता है और लक्ष्य को पूरा करने के लिए आपके पास किस प्रकार के संसाधनों को चैनलाइज करना है जो आपको प्राप्त करना है उसमें सफल होने के लिए। नेता के रूप में आपको अपनी टीम को कठिन समय के दौरान होने वाली किसी भी नकारात्मकता से बचाना होगा। मैंने कप्तानी को नौकरी की जिम्मेदारी के तौर पर लिया। मुझे टीम में एक निश्चित भूमिका दी गई थी और उस भूमिका को निभाने के लिए मुझे जो कुछ भी करना था मैंने किया। मैं एक युवा टीम का नेतृत्व कर रहा हूं। मुझे ऐसी योजना देना पसंद नहीं है जिसे लागू करने में गेंदबाज सहज न हो। हो सकता है कि मैं चाहता हूं कि एक गेंदबाज एक खास लेंथ पर गेंदबाजी करे, लेकिन 80% बार उस लेंथ पर गेंदबाजी करना उसके लिए मुश्किल हो सकता है। इसलिए मैंने गेंदबाजों को अपनी योजना और अपने क्षेत्र के साथ शुरुआत करने दी और उन्हें अपने लिए सोचने के लिए प्रोत्साहित किया। यदि आपके पास वास्तव में कोई सपना नहीं है तो आप वास्तव में खुद को पुश नहीं कर सकते। आप वास्तव में नहीं जान सकते कि लक्ष्य क्या है। मैंने अपने सीनियर खिलाड़ियों से सीखा कि कैसे विनम्र होना है, जब आप सफल होते हैं तो खुद का आचरण कैसे करना है और कठिन समय से बाहर निकलने का रास्ता कैसे निकालना है। हम सभी में त्रुटियां हैं, हमें सुधार करने की जरूरत है। यदि आप स्वयं के प्रति ईमानदार हैं तो आप अच्छे निर्णय लेंगे।
आप स्पोर्ट्स में एक अल्पकालिक दृष्टिकोण के साथ परिणाम प्राप्त नहीं कर सकते। यदि आप युवावस्था में कोई खेल नहीं खेलते हैं तो आप इसे 30 साल की उम्र में नहीं खेल सकते। पाँच मिनट में जर्नी को संक्षेप में बताना मुश्किल है, लेकिन यह निश्चित रूप से बहुत ही घटनापूर्ण रही है। पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, लेकिन खेल भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि पढ़ाई। अगर आपने साल भर पढ़ाई की है तो एक दिन खेलने के लिए जाने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने हर दिन पढ़ाई नहीं की है तो एक दिन कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप महेंद्र सिंह धोनी के सच्चे फैन हैं और आपको धोनी की इन प्रेरणादायक बातों में से सबसे अच्छी बात कौन सी लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ में उन्हें जन्मदिन की शुभकामनाएं दे सकते हैं।